Hello friends, welcome to my YouTube channel ink exam. आइए देखते हैं प्रमुख कंपनियों के सीईओ से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, इंटरग्लोब एविएशन लिमिटेड इंडिगो के नए सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया जाएगा? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number two, Peter Elbers को। पीटर एल्बर्स को इंडिगो एयरलाइंस के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में इनको नियुक्त किया जाएगा। पीटर एल्बर्स ये रोनोजॉय दत्ता का स्थान लेंगे और जो पीटर एल्बर्स हैं वो 1 अक्टूबर 2022 को अपना पदभार ग्रहण करेंगे। इंडिगो इसकी स्थापना हुई थी वर्ष 2006 में। इंडिगो का मुख्यालय हेडक्वार्टर है गुरुग्राम हरियाणा में। इंडिगो के प्रबंध निदेशक एमडी कौन है? तो यह है राहुल भाटिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एयर इंडिया के नए एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त करने की घोषणा की गई है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा, कैंपबेल विल्सन को। टाटा सन्स ने कैंपबेल विल्सन को अपनी विमानन कंपनी एयर इंडिया का मुख्य कार्यकारी अधिकारी और प्रबंध निदेशक नियुक्त करने की घोषणा की है। एयर इंडिया इसकी स्थापना हुई थी वर्ष 1932 में। एयर इंडिया इसका जो हेडक्वार्टर है वो नई दिल्ली में स्थित है। एयर इंडिया के संस्थापक कौन है? तो ये हैं आर डी टाटा और एयर इंडिया के अध्यक्ष हैं एन चंद्रशेखरन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय एयरटेल के दोबारा एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, गोपाल विट्टल को। भारतीय एयरटेल बोर्ड ने गोपाल विट्टल को फिर से एयरटेल का प्रबंध निदेशक एमडी और सीईओ मुख्य कार्यकारी अधिकारी इनको नियुक्त किया है। भारतीय एयरटेल इसके जो संस्थापक हैं वो हैं सुनील भारती मित्तल और भारतीय एयरटेल की जो स्थापना हुई वो 7 जुलाई उन्नीस सौ पंचानवे को हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेटीएम के फिर से दोबारा एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, विजय शेखर शर्मा को दोबारा पेटीएम का प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है। पेटीएम के संस्थापक विजय शेखर शर्मा को पेटीएम का दोबारा मुख्य कार्यकारी अधिकारी और एमडी नियुक्त किया गया है। पेटीएम ये जो विजय शेखर शर्मा हैं ये 19 दिसंबर 2022 को ये अपना पदभार ग्रहण करेंगे और पेटीएम का जो हेडक्वार्टर है वो नोएडा उत्तर प्रदेश में है। पेटीएम इसकी स्थापना हुई थी वर्ष 2010 में और पेटीएम के संस्थापक हैं विजय शेखर शर्मा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंफोसिस के सीईओ और एमडी के रूप में दोबारा किसे नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number first, Salil Parekh को इंफोसिस का दोबारा एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है। IT प्रमुख इंफोसिस ने सलील एस पारेख को कंपनी के मुख्य कार्यकारी अधिकारी और प्रबंध निदेशक के रूप में इनको दोबारा नियुक्त किया है। सलील पारेख ये जो है 1 जुलाई 2022 से अपना पदभार ग्रहण करेंगे। इंफोसिस इसकी स्थापना हुई 2 जुलाई उन्नीस सौ इक्यासी में। इंफोसिस इसका जो मुख्यालय हेडक्वार्टर है वो बेंगलुरु कर्नाटक में है। इंफोसिस के चेयरमैन कौन है? तो यह है नंदन नीलेकणी और इंफोसिस के संस्थापक हैं एन आर नारायण मूर्ति हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेजॉन के नए सीईओ कौन बनेंगे? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number three, Andy Jassy. Andy Jassy ये जो है 5 जुलाई 2022 को अमेजॉन के सीईओ बनेंगे और ये बेच ये जो है जेफ बेजोस का स्थान लेंगे। अमेजॉन इसकी स्थापना हुई थी 5 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में। अमेजॉन इसका जो हेडक्वार्टर है वो वाशिंगटन यूएसए में है और अमेजॉन के जो संस्थापक हैं वो जेफ बेजोस हैं और अमेजॉन के मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं एंडी जेसी। ये 5 जुलाई को अपना पदभार ग्रहण करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रॉयल एनफील्ड के नए सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number two, B Govind Rajan को रॉयल एनफील्ड का मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया। तो आयसर मोटर्स ने बी गोविंद राजन को रॉयल एनफील्ड का मुख्य कार्यकारी अधिकारी इनको नियुक्त किया। रॉयल एनफील्ड एक भारतीय बहुराष्ट्रीय बाइक निर्माण कंपनी है। रॉयल एनफील्ड का मुख्यालय है चेन्नई में और इसकी स्थापना हुई वर्ष 1955 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लार्सन एंड टुब्रो लिमिटेड के नए एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number first, S N Subramaniam को नियुक्त किया गया है। Larsen and Toubro limited L and T एक भारतीय इंजीनियरिंग, निर्माण, विनिर्माण, प्रौद्योगिकी और वित्तीय सेवाओं का समूह है जिसका मुख्यालय मुंबई में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीवीएस मोटर कंपनी का नया प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, सुदर्शन वेणु को टीवीएस मोटर कंपनी का नया प्रबंध निदेशक एमडी इनको नियुक्त किया गया है। टीवीएस मोटर कंपनी के चेयरमैन हैं वेणु श्रीनिवासन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Future Generali India life insurance का नया एमडी और सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, ब्रूस डी ब्रॉइज को future Generali India life insurance का नया एमडी नियुक्त किया गया है, ब्रूस डी ब्रॉइज को। Future Generali India life insurance का हेडक्वार्टर है मुंबई में और इसकी स्थापना हुई थी वर्ष 2000 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Procter and Gamble India P and G India ने किसे अपना नया सीईओ नियुक्त किया है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, एल वी वैद्यनाथन को प्रॉक्टर एंड गैम्बल इंडिया ने अपना सीईओ मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एयर इंडिया एसेट होल्डिंग का नया अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, विक्रम देवदत्त को एयर इंडिया एसेट होल्डिंग का नया अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक इनको नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत मंत्रालय के आरईसी लिमिटेड का नया सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा, ये नियुक्त हुए हैं विवेक कुमार देवांगन। ग्रामीण विद्युत निगम विद्युतीकरण निगम लिमिटेड आरईसी का नया अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक सीएमडी किसे नियुक्त किया गया है? तो ये हैं रविंदर सिंह ढिल्लो को नियुक्त किया गया और जो सीईओ हैं वो विवेक कुमार देवांगन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजाज आलियांस जनरल इंश्योरेंस के नए प्रबंध निदेशक और सीईओ कौन बने हैं? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, ये बने हैं Tapan Singhel. Bajaj Allianz general insurance की स्थापना हुई वर्ष 2001 में और इसका जो हेडक्वार्टर मुख्यालय है वो पुणे महाराष्ट्र में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑयल इंडिया लिमिटेड के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा, ये बने हैं रंजीत रथ। ये ऑयल इंडिया लिमिटेड के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक बने हैं। ऑयल इंडिया लिमिटेड के नए प्रबंध निदेशक के रूप में रंजीत रथ को नामित किया गया है और यह सुशील चंद्र मिश्रा का स्थान इन्होंने लिया है। ऑयल इंडिया लिमिटेड का मुख्यालय है नोएडा में और इसकी स्थापना हुई 18 फरवरी उन्नीस सौ उनसठ को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्विटर के नए सीईओ कौन बने हैं? तो ये बने हैं पराग अग्रवाल।
ट्विटर की स्थापना हुई 21 मार्च 2006 को और इसका जो हेडक्वार्टर है ट्विटर का वो सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया यूएसए में इसका मुख्यालय हेडक्वार्टर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल आईसीसी के स्थायी सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा, ये हैं जेफ एलार्डिस को नियुक्त किया गया है। आईसीसी इसका जो मुख्यालय है वो दुबई संयुक्त अरब अमीरात में स्थित है, यूएई में। और आईसीसी के अध्यक्ष हैं ग्रेग बार्कले। आईसीसी के उपाध्यक्ष कौन है? तो यह इमरान ख्वाजा। आईसीसी के सीईओ हैं जेफ एलार्डिस और जो आईसीसी की स्थापना हुई वो 15 जून 1909 को हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के नए सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, ये नियुक्त हुए हैं रितेश चौहान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेलवे भर्ती बोर्ड आरआरबी के अध्यक्ष और सीईओ कौन है? तो ये हैं वी के त्रिपाठी, विवेक कुमार त्रिपाठी हैं। दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के नए प्रबंध निदेशक एमडी कौन बने हैं? तो यह बने हैं विकास कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाटा कंसल्टेंसी सर्विस टीसीएस के नए प्रबंध निदेशक एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा, ये बने हैं राजेश गोपीनाथ। ये टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज टीसीएस के नए प्रबंध निदेशक बने हैं। राजेश गोपीनाथ को अगले पाँच वर्ष के लिए दोबारा टीसीएस का सीईओ नियुक्त किया गया है। टीसीएस इसकी स्थापना हुई एक अप्रैल उन्नीस सौ अड़सठ को और इसका जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्लिपकार्ट हेल्थ प्लस के नए सीईओ कौन बने हैं? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, ये बने हैं प्रशांत झावेरी, फ्लिपकार्ट हेल्थ प्लस के नए सीईओ बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मारुति सुजुकी इंडिया के नए प्रबंध निदेशक और सीईओ कौन बने हैं, एमडी और सीईओ? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा, ये बने हैं हिसाशी ताकेयुची, मारुति सुजुकी इंडिया के सीईओ हैं। तो देश की सबसे बड़ी कार निर्माता कंपनी है मारुति सुजुकी इंडिया, इसके जो सीईओ हैं वो हिसाशी ताकेयुची हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय एयरलाइन इंडिगो के ने अपना प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया? तो अभी बताया गया था, ये हैं राहुल भाटिया को नियुक्त किया है, मैनेजिंग ये हैं एमडी प्रबंध निदेशक।
इंडिगो इसकी स्थापना हुई 2005 में, इसका हेडक्वार्टर गुरुग्राम हरियाणा में। और जेट एयरवेज के नए सीईओ कौन बने हैं? तो ये बने हैं संजीव कपूर। जेट एयरवेज के मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं Sanjeev Kapoor. Next question, LIC mutual fund के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सेकंड सही हो जाएगा। ये बने हैं टी एस रामकृष्णन जो है ये एलआईसी म्यूचुअल फंड के एमडी और सीईओ बने हैं। एलआईसी भारतीय जीवन बीमा निगम, इसके जो अध्यक्ष हैं वर्तमान में वो कौन है? तो वो हैं M R Kumar. Next question है, व्हाट्सएप के वर्तमान सीईओ कौन है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा। ये है विल कैथकार्ट, व्हाट्सएप के सीईओ हैं, मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं। व्हाट्सएप इसकी स्थापना वर्ष 2009 में, इसका जो हेडक्वार्टर है वो कैलिफोर्निया यूएसए में स्थित है और व्हाट्सएप के संस्थापक हैं जॉन कॉम और व्हाट्सएप के सीईओ हैं विल कैथकार्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संचार निगम लिमिटेड बीएसएनएल के वर्तमान सीईओ कौन है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा। ये हैं प्रवीण कुमार पुरवार जो हैं भारतीय संचार निगम लिमिटेड बीएसएनएल के मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं। भारतीय संचार निगम लिमिटेड इसकी स्थापना हुई 15 सितंबर वर्ष 2000 को। बीएसएनएल का हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में और संस्थापक है ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भारत सरकार है बीएसएनएल। नेक्स्ट क्वेश्चन, एप्पल के वर्तमान सीईओ कौन है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा। ये है टिम कुक, एप्पल के सीईओ हैं। एप्पल इसकी स्थापना हुई एक अप्रैल उन्नीस सौ छिहत्तर को। इसका हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया यूएसए में। एप्पल के संस्थापक हैं स्टीव जॉब्स और एप्पल के जो सीईओ हैं वो टिम कुक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में यूट्यूब के सीईओ कौन है? तो ये हैं सुसान वोज्सिकी, ये यूट्यूब के सीईओ हैं, मुख्य कार्य कार्याधिकारी हैं। यूट्यूब इसकी स्थापना हुई 14 फरवरी वर्ष 2005 को। इसका हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया यूएसए में और यूट्यूब के जो संस्थापक हैं वो चाड हार्ले, स्टीव चैन और जावेद करीम, ये संस्थापक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, फेसबुक के वर्तमान सीईओ कौन है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा। ये है मार्क जुकरबर्ग, ये फेसबुक के सीईओ हैं और फेसबुक का हाल ही में नाम भी बदल गया तो वो है मेटा, मेटा कर दिया गया है। तो मार्क जुकरबर्ग जो हैं सीईओ हैं। और फेसबुक मेटा जो है इसकी स्थापना हुई फेसबुक की वह दो हज़ार चार में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया यूएसए में और संस्थापक हैं मार्क जुकरबर्ग हैं। दोस्तों अगर यह वीडियो आप लोगों को पसंद आता है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करिए। तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो में। Thank you.